जय हिंद साथियों। गाइस यहाँ पर आप सबको इजी वे में दिख रहा होगा अनुकूलन, ओके, और अनुकूलन को इंग्लिश में कहते हैं कस्टमाइजेशन, ठीक है। गाइस यहाँ पर आप इजी वे में देख पा रहे हैं, आपको दिख क्या रहा है, तो इजी वे में आपको दिख रहा है वातावरण। गाइस वातावरण के अनुसार अपने आप को उस योग्य बनाते हैं, इस संपूर्ण प्रक्रिया को अनुकूलन कहा जाता है। गाइस यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, कह रहा है हमारा परिभाषा कि वातावरण के अनुसार। गाइस आप एक बात बताइए, जब ठंड का दिन होता है तो आप लोग स्वेटर पहनते हैं, हम भी पहनते हैं, आप भी पहनते हैं, सभी लोग पहनते हैं। और गर्मी आता है तो क्या सभी लोग स्वेटर पहनते हैं? नहीं पहनते हैं। तो यहाँ पर आप देखें कि ये लोग जो है वातावरण के अनुसार अपने आप को बदल लिए, यानी ठंड था तो उन लोग स्वेटर पहने और गर्मी था तो उन लोग कुछ नहीं पहने, एक सिंपल सा कपड़ा पहने। और गाइज बरसात था, यानी वर्षा के दिन था तो उस समय सभी लोग घर में रहे। तो आप देखें अभी कि वातावरण के अनुसार उन लोग अपने आप को बदले कि नहीं बदले। जी हाँ, बदल लिए, क्योंकि बरसात था तो उन लोग घर में रहते थे और ठंड था तो उन लोग स्वेटर पहनते थे और गर्मी था तो उन लोग एक छोटा सा नॉर्मल कपड़ा पहनते थे। तो वो अपने आप को चेंज किए कि नहीं किए? तो वातावरण के अनुसार अपने आप को उस योग्य, उस लायक बनाते हैं, इस संपूर्ण प्रक्रिया को अनुकूलन कहा जाता है। एक बात बताइए, समझने के लिए आप छोटा सा एग्जाम्पल लीजिए। गाइस एक बात बताइए, जिससे आप, जैसे आप फ्रेंड के साथ बहुत सारे ऐसे बात को कह सकते हैं, क्या अपने घर पर कह सकते हैं? नहीं कह सकते हैं। तो आप अपने अनुसार बदलते हैं या नहीं बदलते हैं? जैसे दोस्त के सामने हम बहुत कुछ बोल देते हैं लेकिन घर वालों के सामने नहीं कुछ बोल पाते हैं। तो हम लोग वातावरण के अनुसार चेंज हुए कि नहीं हुए? यानी आप ऐसे भी समझ सकते हैं, अगर कोई किसी राज्य में अगर हमको ए, मानते हैं कि अगर हिंदी हमको आता है और इंग्लिश नहीं बोलने आता है, तो उस राज्य में केवल लोग इंग्लिश ही बोलते हैं, तो हमें धीरे धीरे उस इंग्लिश को सीखना होगा, नहीं तो हमें वहाँ रहना मुश्किल हो जाएगा। तो माहौल के अनुसार हमें भी चेंज होना पड़ेगा, ठीक है। तो मैंने परिभाषा यहाँ पर सिंपल लिख रखा है। और हाँ गाइज, अनुकूलन को और इंग्लिश में कहते हैं adaptation, तो यहाँ पर आपको घबराना बिल्कुल नहीं है। तो गाइज अनुकूलन से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट लगा हो तो नीचे ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए और जुड़े रहिए। एंड हमें सपोर्ट की ज़रूरत है यार, एक सब्सक्राइब का बटन दबा देना, उस दिन से हमारे सदस्य का एक हिस्सा बन जाओगे और ये वाकई में ये दमदार बात है। Bye bye, take care.